नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। वक्त कब क्या हो जाए, किसके साथ कैसा हो जाए, कोई नहीं जानता है। हमारे कैमरामैन भी यही समझा रहे थे कि इंसान को जो है हमेशा अपने आप में तंदुरुस्त रहना चाहिए, क्योंकि कब क्या मुसीबत आ जाए कोई नहीं जानता है। और यही आज देश में भी चल रहा है। आज गरीबों के लिए कोई नहीं है और ना उनकी आवाज़ उठाने के लिए कोई है। अगर कोई आवाज़ उठाता है तो उस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई कर दी जाती है। आप समझ गए होंगे कि मैं किसका बात कर रहा हूँ। जी हाँ, अगर कोई गलत कर रहा है उसको लेकर अगर आवाज़ उठाए तो फिर सलाखों के पीछे चला जाता है। बहुत दिनों के बाद कपिल सिब्बल, आप जानते ही हैं कि राज्यसभा के लिए भेजा गया था और कांग्रेस पार्टी का उन्होंने दामन छोड़ दिया था। उनका बड़ा बयान है, किसको लेकर, जो शुरुआती दौर में मैंने बात किया, वो है मोहम्मद जुबैर। nupur sharma को लेकर देश में कितना बवाल मचा ये आप सब जानते हैं, और उनके पैगंबर पर दिए बयान को मोहम्मद जुबैर ने ही सोशल मीडिया पर डाला था और उसका सबको पता था कि मोहम्मद जुबैर पर कार्रवाई होगी, और फर्जी एफआईआर दर्ज कराकर जिसने कराया वो खुद ही गायब हो गया सोशल मीडिया से, और आज जुबैर जो है सलाखों के पीछे हैं, चौदह दिन के रिमांड पे भेज दिया गया। nupur sharma की न तो गिरफ्तारी है और वो कहाँ है किसी को पता नहीं। पुलिस इतनी मजबूत है भारत की, इतनी मजबूत है, इतनी ताकतवर है कि किसी को टस से मस नहीं होने देती है, लेकिन nupur sharma को छू नहीं सकती है क्योंकि शायद करंट लग जाएगा वगैरह वगैरह। लेकिन यही सब चीजों को लेकर कपिल सिब्बल ने कहा है कि मैं आश्चर्य हूं, मुझे समझ में नहीं आता है कि आखिर मोहम्मद जुबैर की गिरफ्तारी कैसे हो सकती है। ये कपिल सिब्बल कह रहे हैं और ये बड़ा बयान दे रहे हैं, ये तमाम चीज भी कह रहे हैं। कोर्ट ने भी यही फटकार लगाई है। जब nupur sharma गई थी तो nupur sharma ने यही कहा था कि मेरी जान को खतरा है और साथ ही साथ जो अलग-अलग राज्यों में मेरे खिलाफ केस दर्ज हैं उसको एक जगह मर्ज कर दिया जाए। तो यही जज ने साहब ने साफ शब्दों में यही कहा कि आपको आपको लोगों से आपको खतरा है या आपको देश से खतरा है। देखिए बहुत बड़ी बात है जो सीखने की है। कपिल सिब्बल ने बड़ा बयान दिया। आप देखते हैं कपिल सिब्बल के इस बयान का जवाब बीजेपी की तरफ से क्या आता है, क्योंकि कपिल सिब्बल की बात वाकई में सही है कि आखिर मोहम्मद जुबैर की गिरफ्तारी कैसे हो गई, nupur sharma कैसे बची हुई है। चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहें SPN9NEWS। नमस्कार।